आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप फेसबुक पर अपनी प्रोफाइल लॉक कैसे कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो अपनी फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करने के लिए आप सबसे पहले अपने फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर फेसबुक को ओपन करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। ऊपर की तरफ आपको तीन लाइन का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको अपना नाम और अपना प्रोफाइल फ़ोटो शो हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है सी योर प्रोफाइल. तो सी योर प्रोफाइल पर आप क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपकी फेसबुक की प्रोफाइल यहाँ पर ओपन हो जाएगी। प्रोफाइल को लॉक करने के लिए आपको यहाँ पर तीन डॉट का ऑप्शन मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं एडिट प्रोफाइल के राइट साइड में आपको थ्री डॉट मिलेंगे, तो आप इन थ्री डॉट पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा प्रोफाइल सेटिंग्स में यहाँ पर नीचे की तरफ एक ऑप्शन लॉक प्रोफाइल, तो आप लॉक प्रोफाइल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करिए। फिर इस टाइप से आएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं लॉक your profile, और यहाँ पर लिखा हुआ है make your photos and post more private in one step, यानी कि यहाँ पर जो आपको फेसबुक पर फॉलो नहीं करता है, यानी कि जो आपका फ्रेंड नहीं है वो यहाँ पर आपकी जो फ़ोटोज़ वीडियोज़ है वो यहाँ पर नहीं देख सकता है। और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में कुछ लिखा हुआ है, only friends will see the photos post and stories on your profile. और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है only friends will see your full size profile picture and cover photo. तो यहाँ पर ये इस टाइप से काम करता है, आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं। उसके बाद नीचे लॉक your profile वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करिए और आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं you locked your profile, तो यहाँ पर आप ओके कर दीजिए। तो इस तरह से आप अपनी फेसबुक की प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।